अच्छा मालेकम दोस्तों मैंने ये खेत के अंदर से मिट्टी को ठाकर बने पर रख दिया है क्योंकि ये जोंता खाल है सिंद्धा पानी लगना है तो अजर पानी ज्यादा हुआ तो इदर खेत में आने का डर है इसलिए हमने इसके उपर मिट्टी लगा दिये है और ये जोंती बाकी रहती है जगा इसको भी मैं लगाता हूं कहीं के साथ कर दा कर दो तर कर दो कर दो कर दो कि अधिया पर आधे बनने में मिटी लगा दी है यह जो उन्सा बाकी आधा रहता है इसके उपर भी मैं मिटी लगाता हूं कि कि अधिया आधा है अधिया आधा है अधिया आधा है अधिया देखे मैंने इस बनने यह उपर मिटी जोंस यह डाली है यह नीचे देखें आप अब मैं इसको पाउं से दबाने लगा हूं कि मिटी मैंने अभी अभी डाली है इसलिए अभी मिटी ताजा है जमी नहीं है खाले जब खाले के अंदर पानी आएगा तो इस खेत में जा सकता है इसलिए मैं अब इस पाउं के साथ इस मिटी को दबाऊंगा अबना कर लगे पूसरी मिस्टे टख़ाँ मैं जब एत्स साथ पुला के जाएगा यह तो चुला को शहाईब कि मिटी कि अवरा हुआ ॉप्री जंप टूसरी नहीं के दूसरी पस्तू एप लिए खिजसे आएपना को मैं लड़त लिएश्फुला कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि यह देखिए मैंने सब बनने के उपर मिटी डाली है खेट के अंदर से अब मुझे अमीद है कि पानी जोंस है अगर मैं मैं इसको खोलूं गाना तो हीदर पान आगे देखें अगर मैं यहाला भी कुलाओ पानि सब्सक्राइब जाएं गार चाहिए अगर मैं इसको बनन और दून घंच मातों पानी दृप्र को जाए गार मैं आपको खाता भी हूं है करें कि अ em कई ये देखिए मैंने इस नक्के से धक्न को उठा कर इदर लगा दिये है जो पानी पीछे आएगा साब से पेले इस खेट में जाएगा अगर है इस खेट में जरोद होगी तो धकं पर धा इदर लगा देंगे और पानी जो होता है फिर इदर को जाएगा विर दिर के इदा है विरेट को जाएगा है लिख टूअी एग्क उस घएगाँ उनसी लगपरेंगी लोता है लोता है लोता है लोता है लोता है प्रफूर्ज के साथ गहाज को साफ कर रहा हूं ये खाल के अंदर से क्योंकि जब पानी लगता है तो ये खास आगया दगता है और जो फूल स्पीड के साथ आगले खेळ में नहीं जाता मैं इसको ठागर इस का रमें से बनने के अपर अपर आख देता हूं वो नामा, कर दो दो कर दो कर दो वो नामा, कर दो कर दो मासका पर खाल जो सा पानी है, वो स्पीर से जाता है अगर हम घास को साफ ना करें तो हमारे क्हेतिमें जो सा पानी है, वो जाता नहीं है हमारा पानी का वक्त है, वो खतम हो जाता है झाल झाल